Hello guys, welcome to my channel. दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं adivasi herbal hair oil के बारे में। जी हाँ दोस्तों, एक ऐसा तेल जो कि ऑनलाइन बहुत ज़्यादा फेमस है। काफ़ी सारी आपने यूट्यूब पे वीडियोस देखी होंगी, इंस्टाग्राम फेसबुक पे आपने रील्स देखी होंगी कि जिससे लगाने से जो है आपके बाल जो है काफ़ी जल्दी सही हो जाएंगे। क्या लेकिन दोस्तों ये सच है या झूठ है, मैं पूरी जानकारी आपको देने वाला हूँ। दोस्तों मैं जो है मुझे कैसा रिजल्ट मिला वो पूरा पूरा आपको जो है डेमोस्ट्रेशन देने वाला हूँ और इस तेल को कैसे पहचाने कि कौन सा असली है और कौन सा नकली है, और कृपया करके जो ठगों से सावधान रहे खास तौर पर दोस्तों मैं आपको बता रहा हूँ। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि मैं पिछले सिक्स मंथ से जो है adivasi herbal hair oil इस्तेमाल कर रहा हूँ, जो कि जो है कर्नाटका के पास से ही आता है। कर्नाटका के अंदर जो है बेस्ड कंपनी है, जिसकी जो है नकल भी काफ़ी सारी बाजार के अंदर है, लेकिन उनसे आप बच के रहें। दोस्तों जो ओरिजिनल आदिवासी तेल जो ऐसा कि आप मेरे हाथ में देख पा रहे हैं, इसका नाम है adivasi herbal hair oil. दोस्तों आदिवासी जो है हर भृंगराज herbal hair oil जो है, ये तेल जो है आपको काफ़ी आसानी से जो है इनकी एक तो वेबसाइट पे मिल जाएगा, जो कि पहचान भी बनाता है इसकी। इनके जो बॉक्स है उनके बैक साइड पे जो है इनकी वेबसाइट लिखी हुई है W W dot adivasi herbal dot com. जी हाँ दोस्तों, ये इसकी एक ओरिजिनल वेबसाइट है, लेकिन आप इसे जो है अमेजन से भी खरीद सकते हैं, जैसा कि मैं आपको लिंक भी वहाँ दे रहा हूँ। अब बात करते हैं कि इससे आपको फ़ायदे क्या-क्या देखने को मिलते हैं। अब बात करते हैं कि आपको इस तेल से क्या-क्या फ़ायदे देखने को मिलते हैं। दोस्तों इसे लगाने से जो आपके हेयर फॉल जो है बंद हो जाते हैं, आपके जो बाल अगर उम्र से पहले सफ़ेद हो रहे हैं तो दोस्तों वो भी बंद हो जाएंगे। जी हाँ दोस्तों, बिल्कुल सच है, क्योंकि मैं इसे पहले से काफ़ी समय से इस्तेमाल कर रहा हूँ। अगर आपके बाल काफ़ी रूखे हैं, बेजान से रफ रहते हैं, तो भी आप इस तेल को इस्तेमाल कर सकते हैं। तो आप जानते हैं कि इसे इस्तेमाल करने का सही तरीका कौन सा है, ताकि जो है सभी के सभी जो व्यूअर्स को काफ़ी अच्छा फ़ायदा देखने को मिल पाए। दोस्तों आप इसे हफ्ते में जो है तीन से चार बार इस्तेमाल कर सकते हैं। रात को सोने से पहले आपने बालों की जड़ों पर उंगलियों की सहायता से अच्छे से तेल लगाना है। अगर आप मेल हैं या फीमेल हैं, दोनों के लिए सेम प्रोसेस रहने वाला है और दोनों इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। आपने बालों की जड़ों पर अच्छे से तेल लगाना है, उंगलियों की सहायता से आपने तेल लगाते चलना है और पूरी रात के लिए अपने बालों पर इसे लगे रहने देना है। उसके बाद मॉर्निंग में उठने के बाद किसी आयुर्वेदिक शैम्पू से आपने अपने बालों को वॉश कर लेना है, जो इसका मेन जो बेस्ट तरीका रहेगा वो दोस्तों वही तरीका रहने वाला है। या फिर दोस्तों दूसरा तरीका ये रहेगा कि आप जो है जब भी आपने शैम्पू करना है उससे डेढ़ से दो घंटे पहले आपने अपने बालों की जड़ों पर अच्छे से इस तेल की मालिश करनी है और उसके बाद जो है दो घंटे बाद अपने बालों को शैम्पू से वॉश कर लेना है। कुल मिलाकर दोस्तों तरीका ये रहेगा कि आपने इसे अपने बालों पर ज़्यादा लंबे समय तक लगे नहीं रहने देना है। तेल लगाने का सबसे सही तरीका यही रहेगा और यही तरीके से आपने इस तेल को भी इस्तेमाल करना है। आदिवासी जो तेल है वो एक ऐसा तेल है जिसे जो है प्रॉपर प्योर जो है आयुर्वेदिक तरीके से बनाया गया है और आदिवासी लोग जो कि प्राचीन काल से जो जड़ी बूटियों से मिलाकर ये तेल बनाते थे, जिसे उसी को ही उसी पद्धति का इस्तेमाल करके ही आदिवासी भृंगराज herbal hair oil तैयार किया जाता है। ये जो तेल है डायरेक्ट दोस्तों मेरे पास जो है कंपनी से आया हुआ है, कंपनी के थ्रू ही दोस्तों मैंने इसे ऑर्डर किया था और इसका जो प्राइस रहने वाला है वो भी काफ़ी कम रहने वाला है, मात्र साढ़े पाँच सौ छः सौ रुपये का है। जबकि इसकी जो नकल है वही दोस्तों हज़ार पंद्रह सौ रुपये की रेंज के अंदर भी आपको बेची जा रही है। कृपया करके उससे सावधान रहे, असली तेल को ही परचेज करें, जिससे आपको काफ़ी अच्छा फ़ायदा भी देखने को मिलेगा।
आज से छः महीने पहले जो है मेरे पूरे सर के ऊपर जो है यहाँ से जो है बहुत ज़्यादा बाल जो है झड़ने शुरू हो चुके थे। ये जो है, ये तो मेरा जो है हमारे परिवार के अंदर सबके जो है बाल यहाँ तक चले जाते हैं। जब यहाँ तक गए तो मुझे इतनी फ़िक्र नहीं हुई थी, लेकिन जब जो है ये बीच में से बाल उड़ने शुरू हुए तो मुझे काफ़ी ज़्यादा मैं परेशान हो गया कि यार अब तो बहुत ज़्यादा परेशानी हो सकती है, मैं क्या करूँ। तभी दोस्तों मैंने तेल इस्तेमाल करना शुरू किया था। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको वीडियो पसंद आई होगी। इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। धन्यवाद।